Welcome to my channel Chanda food and craft. दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ cucumber और mint का बहुत ही रिफ्रेशिंग और बहुत ताज़ा जूस। तो आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने गमले में ताज़ा पुदीने के पत्ते लगा रखे हैं, उसी से हम इस जूस को तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम एक एक पत्तियाँ इनकी अलग कर लेंगे। डाली को हमें गमले से नहीं निकालना है, क्योंकि जब पुदीने की पत्तियों को हम निकाल लेंगे और डाली को इसी में छोड़ेंगे तो दो दिन बाद इसमें वापस वैसे ही पुदीने की पत्तियाँ वापस आ जाएगी। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। इस डाली का मैंने दो दिन पहले निकाला था। तो यह देखिए आप इस तरीके से छोटी छोटी पुदीने की पत्तियाँ इसमें आना स्टार्ट हो गई है। इसी तरीके से हम पुदीने को निकाल कर तैयार कर लेते हैं। ये मैंने एक कप पुदीने की पत्तियाँ निकाली है। ये बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा है। इसको हमने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये एक कप हमने पुदीने की पत्तियाँ ले ली है और एक कप में हमने थोड़ा सा धनिया ले लिया ताज़ा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले, नहीं तो स्किप कर दें। ये हमने दो खीरे लिए हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन चम्मच चीनी, भुना जीरा पाउडर, काला नमक, काली मिर्च और एक नींबू। अब हम खीरे को अगर आपका कड़वा निकलता है तो आप इस तरीके से चाकू से टक करके उसको इस तरीके से रब करेंगे ताकि हमारा खीरा बिल्कुल मीठा हो जाए। आप देख सकते हो इसके चारों तरफ जो हल्के हल्के बबल्स बने हैं, उसी यह उसका कड़वापन निकालने के लिए बनते हैं। इस तरीके से हम स्लाइस को अलग कर देंगे और हम cucumber को छील लेंगे। छीलने से पहले हम इसकी दो से तीन स्लाइस इस तरीके से निकाल कर अलग रख लेंगे ताकि हम जब जूस को सर्व करें तो डेकोरेटिव करने के लिए हम इसको यूज़ कर सकें। आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी सर्व कर सकते हो। बाकी खीरे को हम इस तरीके से अच्छे से छील कर तैयार कर लेंगे जब स्लाइस हमारी पूरी निकल जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से दूसरे खीरे को भी हम अच्छे से छील लेंगे और इसकी स्लाइस कर लेंगे। अब हम एक मिक्सी जार लेते हैं, उसमें हम पुदीने की पत्तियों को डाल लेते हैं और जो खीरे हमने कट करके रखे थे उनको भी हम इसी में जार में डाल लेंगे। यह आपका weight loss करने में भी काफ़ी लाभदायक है ये जूस, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हम इसमें पुदीन धनिया पत्ती डाल लेते हैं और दो से तीन चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसकी जगह शहद डाल सकते हो या जैगरीन भी डाल सकते हो। अपने हेल्थ के अकॉर्डिंग आप जैसा पसंद करते हो वैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। आधा चम्मच हम इसमें काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। आधा इंच जो अदरक का टुकड़ा लिया था वो भी हम इसमें डालते हैं और एक नींबू का रस जिसको हम इसमें निचोड़ देंगे।
अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसको अच्छे से चर्न कर लेंगे। इस तरीके से हम मिक्सी को लगातार चलाते हुए इसको अच्छे से चर्न कर लेंगे, जिससे हमारा जूस बिल्कुल बढ़िया बनकर तैयार होगा। ये देखिए, अच्छे से जूस हमारा बन रहा है। जब हमारा जूस बन जाएगा तो हम इसको एक बाउल में निकाल कर छान लेंगे। आप देख सकते हो कितना ताज़ा फ्रेश लग रहा है ये जूस। इसको हम छान लेंगे ताकि कुछ रेशे रह गए हो धनिया के और के तो वो भी अलग हो जाएँगे। आप चाहे तो ऐसे भी पी सकते हो, लेकिन इसको निकालने से, रेशे निकालने से जूस और भी हेल्दी लगेगा बच्चों को, वो ले सकते हैं। और इस तरीके से हम इसको निकाल देंगे और ये हमारा जूस बनकर तैयार है। इसको हम एक जग में डाल लेते हैं और इसमें थोड़ा सा जितनी हमें आवश्यकता है उतना पानी डालकर इसको तैयार करते हैं और सर्व करते हैं। अब हम गिलास में इसको सर्व कर लेते हैं। अब हम इसमें आइस क्यूब डालेंगे। आपको अगर इच्छा हो तो आप डालें, नहीं तो आप ऐसे भी पी सकते हो। यह हमारी सेहत के लिए बिल्कुल हेल्थ के लिए बहुत लाभदायक है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कुछ नींबू के स्लाइस से इसको इस तरीके से डेकोरेटिव कर देंगे। और जो cucumber की हमने जो स्लाइस कट करी थी उसको इस तरीके से टूथपिक लेके आप इसको इस तरीके से डेकोरेटिव कर सकते हो। ये हमारा cucumber और mint का बहुत ही अच्छा Refreshing Juice बनकर तैयार है। तो दोस्तों, इन गर्मियों में आप भी इस Refreshing Juice को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाइए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।